हलो फ्रेंज वेलकम टो आवर चानल हीमाचल तक तो फ्रेंज जैसा कि आप सब जानते हो कि आज से जियोए 817 की टाइपिंग टेस्ट का प्रोसेस शुरू हो चुका है तो आज का जो पेपर था वो हमारे पास आ चुका है तो मैं आपके साथ वो शेयर करने वाली हूँ ताकि आपको उसके बारे में पता चल सके कि किस तरह का टाइपिंग टेस्ट आ सकता है आपको भी तो सबसे पहले तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो कि ये आज का जो पेपर था टाइपिंग टेस्ट के लिए वो ये था तो आपने आपने इसमें देखा कि जैसे ये एक स प्रफ्पैuéज्स के लुए इस पेते, इस भी पेपरीट नहीं घ्रीच्टा चील देना है कि यह आपकना ही, आपकना कीम कुछ जॉने के land चाहत से आपकर सब्सक्टश के सब्सक्स तो simply आपको type करते जाना है और आपको कोई भी हर एक line के बाद enter प्रेस करने की ज़रूद नहीं वो automatically shift हो जाता है next line पे ठीक है तो सबसे पहला पॉइंट तो ये था कि ये single passage में ही आ रहा है ठीक है और दूसरी बात ये है कि आप जैसा कि देख सकते हो कुछ difficult words भी डाले गए है और commas बार-बार use हुए है जैसा कि आप देख सकते हो जो line number है जहां पे strokes 1221 आ रही है तो आप उस line को देखिए वहां पे economies of scale comma, efficiency, comma capacity, comma enforceability and proximity, comma तो इसमें बार-बार comma का जो है इस्तिमाल किया गया है और कुछ difficult words है commas और difficult words की वज़े से आपका जो speed है typing का वो break होता है तो इसलिए इस तरह की challenges डाले गए है ताकि आपकी speed चेक हो सके तो आपको क्या करना आपको proper practice करनी है अपनी typing की commas include कीजिए और tough words को भी practice कीजिए ताकि आपकी जो typing speed है वहाँ पे final में अच्छी आए और तीसरी चीज ये है कि जो महौल वहाँ पे मिलेगा typing test के लिए वहाँ और भी candidates होंगे तो जैसा कि मैंने पहले भी बताया था कि औरों की typing के जो आवाज होती है आपको वो distract कर सकती है आपकी अपनी typing से आपको एसा बिल्कुल भी नहीं करना आपको उसे फोकेस रखना है इसलिए आप जब घर पे प्राक्टिस कर रहे है तो आप प्लीज बैक्ग्राउंड में typing की आप जो sound होती है आजकल अवेलबल है ओनलाइन तो आप वो प्ले करके अपना typing प्राक्टिस कर सकते हैं ताकि आपको उस महौल के according प्राक्टिस हो जाए ठीक है तो आप इस चीज के लिए भी prepare रह सकें तो आपको बिल्कुल भी वहाँ पे अपनी typing के समय nervous नहीं होना है आपको अपनी typing पे focus करना है दूसरे पे ध्यान नहीं देना कि वह कैसा कर रहा है fast कर रहा है slow कर रहा है आपको अपनी typing पे focus करना है ठीक है और बिल्कुल positive attitude के साथ please आप enter कीजिए क्योंकि positive attitude जो आप मन में रख के enter करेंगे examination hall में तभी आपका nervousness वाला factor जो है और एक और बात जो मैं यहां पे कहना चाहूंगी कि जैसे कि बहुत सारे candidates का यही question आ रहा था कि अगर हमने line skip कर दी तो क्या होगा कितने errors consider होगे देखिए आप इस चीज़ पे focus मत कीजिए कि कितने errors count होगे क्या होगा आप पहले तो यह focus कीजिए कि आपकी कोई line skip होनी ही नहीं चाहिए आप बिल्कुल भी कोई line, कोई word skip ना करें और line ना skip करें इसके लिए एक tip दे सकते हो कि आप क्या कर सकते है आप अपने जब आपको paper मिलता है तो आप starting में ही lines को numbering कर लीजिए जब numbering कर लेंगे तो आपको at least ध्यान रहेगा कि first line I have typed and I have to type the second line ठीक है तो आपको second line type करेंगे then third and then fourth and so on इसलिए आप numbering कर सकते हैं ताकि आपकी कोई line जो है वो skip ना हो और बाकि अगर आपकी speed 30 words per minute आ रही है तो आप पूरी जी जान से practice कीजिए क्योंकि आपको थोड़ी इससे ज़्यादा बढ़ानी पड़ेगी अपनी speed क्योंकि जैसे कि आप देखते हो difficult words हैं commas है तो obviously थोड़ा speed वहाँ पे break होने का chance है तो इसलिए बेटर है कि आप अभी practice कीजिए ताकि आपकी test के time तक थोड़ी speed और increase हो जाए ताकि आपको final में कोई मुश्किल ना आए अगर कोई commas भी जादा आ रहे हैं तो कोई दिक्कत ना है आप उस चीज के साथ practice कीजिए उस चीज के साथ focus कीजिए तो मैं तो आपको यही guidance देना चाहूंगी अपने तरफ से personal opinion है मेरा यह कि आप इन चीजों को focus कीजिए जो जो मैंने आपको points गिनना है और अपने typing test के लिए fully ready रहे है और full practice के साथ जाए बिलकुल आपका अच्छा होगा test बस यह आपकी मेहनत पर डिपेंड करता है so all the best to all the candidates from my side और अगर आपको जो आज का test था उसका pdf चाहिए तो मैं आपके साथ वो शेयर कर रही हूं description box में link देकर आप वहां से easily download कर सकते हैं और उसको practice कर सकते हैं और उसी तरह के similar texts पे भी practice कर सकते हैं अगर वीडियो अच्छा लगा हो to please like, share and subscribe our channel and thank you so much